पॉकेट साइज डायनेमो के नाम से जाने जाते हैं ये खिलाड़ी। बाएं हाथ से लंबे लंबे छक्के लगाने के लिए मशहूर है ये बल्लेबाज और फिलहाल मिशन मेलबोर्न के लिए ठोक रहे हैं मजबूत दावा। जी हाँ दोस्तों, आपने सही पहचाना, हम बात कर रहे हैं ईशान किशन की। दोस्तों, ऐसे शहर से निकलकर जहां क्रिकेट एसोसिएशन को मान्यता ही नहीं थी, वहां से आईपीएल और इंटरनेशनल क्रिकेट में ईशान ने आज अपनी अलग ही पहचान बना ली है। तो आइए दोस्तों, इस वीडियो में जानते हैं आखिर कैसा रहा ईशान का अब तक का सफर। ईशान किशन का जन्म 18 जुलाई उन्नीस सौ अंठानवे पटना बिहार में हुआ था। उनके पिता का नाम प्रणव पांडे है, जो कि पेशे से बिल्डर हैं। ईशान के एक भाई भी हैं जो उनके क्रिकेट को लेकर बहुत सपोर्ट करते हैं। ईशान बचपन से ही क्रिकेट में बहुत माहिर थे और उनकी प्रतिभा को उनके भाई ने देखा और उन्हें क्रिकेट खेलने की सलाह दी, जिसके बाद ईशान ने क्रिकेट क्लब को ज्वाइन किया और क्रिकेट खेलना शुरू किया। ईशान शुरुआत से ही विकेट कीपिंग किया करते थे, वहीं बाएं हाथ से विस्फोटक अंदाज में बल्लेबाजी किया करते थे। उनके बचपन के कोच संतोष कुमार ने ईशान के अंदर दिग्गज खिलाड़ी महेंद्र सिंह धोनी और ऑस्ट्रेलिया के एडम गिलक्रिस्ट की तरह ही प्रतिभा देखी थी। महज सात साल की उम्र में ही ईशान जम्मू में होने वाले ऑल इंडिया स्कूल गेम्स में अपनी स्कूल टीम में सेलेक्ट कर लिए गए। वहीं सिर्फ 11 साल में ही ईशान ने उसी टूर्नामेंट में पटना अंडर 16 टीम को लीड किया था। लेकिन इसी बीच ईशान के करियर में नई दिशा देने में अपनी अहम भूमिका निभाई, जब बीसीसीआई ने बिहार क्रिकेट एसोसिएशन की मान्यता किसी कारण से रद्द कर दी थी। तब ईशान के कोच संतोष ने उन्हें सलाह दी कि उन्हें बाहर या किसी और स्टेट में जाकर खेलना चाहिए और इस बात को ईशान और उनके पिताजी दोनों भी बखूबी समझते थे। ईशान के पिताजी भी चाहते थे कि उनका बेटा क्रिकेट में ही कुछ करे और ईशान में भी कुछ कर गुजरने का जुनून था। ऐसे में सिर्फ 12 साल की उम्र में ही ईशान के पिता ने अपने बेटे को रांची भेज दिया। रांची पहुंचकर ईशान ने अपने नए करियर की शुरुआत की और अपनी प्रतिभा को बरकरार रखते हुए आगे बढ़े। रांची में उन्हें स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया की क्रिकेट टीम ने एक डिस्ट्रिक्ट टूर्नामेंट के लिए सेलेक्ट कर लिया और फिर सेल की ही तरफ से उन्हें एक छोटा सा क्वार्टर भी दिया गया, जहां ईशान अपने चार सीनियर्स के साथ एक ही रूम शेयर किया करते थे। ईशान को तब कुकिंग नहीं आती थी और उनके सीनियर्स कभी-कभी नाइट मैचेस खेलने के लिए चले जाया करते थे। तब ऐसे कई मौके आए जब किशन को कई रातों तक बिना खाए ही सोना पड़ता था, लेकिन इस चीज़ का उन्होंने अपने क्रिकेट पर असर नहीं पड़ने दिया। ईशान की लगन और मेहनत भी धीरे-धीरे रंग लाई और वो झारखंड की रणजी टीम में शामिल हो गए। सिर्फ 15 साल की उम्र में ही ईशान ने रणजी डेब्यू किया और पहले ही मुकाबले में असम के खिलाफ गुवाहाटी में 60 रन जड़ दिए और अपने करियर की शानदार शुरुआत की। इसके अलावा ईशान किशन ने उसी सीजन दिल्ली के खिलाफ दो रनों की शानदार पारी खेलकर इतिहास रच दिया। ईशान झारखंड के लिए एक पारी में हाईएस्ट स्कोर लगाने वाले पहले बल्लेबाज बन गए। डोमेस्टिक सर्किट में दमदार प्रदर्शन करने के बाद 22 दिसंबर 2015 को 2016 में होने वाले अंडर 19 विश्व कप के लिए ईशान किशन को भारतीय टीम की कमान सौंपी गई। यहाँ ईशान ने भारत को फाइनल तक पहुंचाया, लेकिन टीम टूर्नामेंट नहीं जीत पाई। लेकिन इसके बाद डोमेस्टिक में बाएं हाथ के इस विस्फोटक बल्लेबाज ने एक ही सीजन में 800 से ज्यादा रन ठोककर झारखंड को पहली बार रणजी के सेमीफाइनल में पहुंचाया, जिसके बाद उनको आईपीएल का बुलावा बहुत जल्द आ गया। 2017 के आईपीएल में ईशान किशन को गुजरात लायंस की टीम से खेलने का मौका मिला। गुजरात लायंस की टीम में भी ईशान ने ओपनिंग करी, जहां ईशान ने 11 मैच खेलकर 277 रन बनाए। फिर अगले सीजन ऑक्शन में मुंबई इंडियंस ने उन्हें अपनी टीम में शामिल किया। हालांकि पहले दो सीजन में ईशान कोई खास कमाल करने में तो कामयाब नहीं हुए, लेकिन 2020 का आईपीएल सीजन इस युवा खिलाड़ी के लिए करियर चेंजिंग साबित हुआ। यूएई में हुए 2020 के आईपीएल सीजन में बाएं हाथ के बल्लेबाज ने 14 मुकाबलों में संतावन की शानदार औसत और 145 की जबरदस्त स्ट्राइक रेट से 516 रन जड़ दिए, जिसमें आरसीबी के खिलाफ एक रन चेस में इस युवा खिलाड़ी ने निन्यानवे रनों की शानदार पारी खेली। और फिर एक जबरदस्त सीजन के बाद साल 2021 में जब इंग्लैंड की टीम भारत आई, तब इंग्लैंड के खिलाफ होने वाले पांच टी ट्वेंटी मुकाबलों के लिए इंडिया टीम में ईशान का भी चयन हो गया और इंग्लैंड के ही खिलाफ उन्होंने अपना इंटरनेशनल डेब्यू भी किया, जहां अहमदाबाद में पहले ही मैच में 32 गेंदों में बावन रन ठोककर कई बड़े रिकॉर्ड्स अपने नाम कर लिए। इस पारी में ईशान ने चार सिक्सेस लगाए और टी ट्वेंटी फॉर्मेट में ऐसा कारनामा करने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी बने। इसके अलावा टी ट्वेंटी डेब्यू पर 50 जड़ने वाले ईशान रहाणे के बाद सिर्फ दूसरे ही भारतीय खिलाड़ी भी बन गए। इसके बाद जब भारत की टीम श्रीलंका दौरे पर गई, तब टी ट्वेंटी और ओडीआई के लिए ईशान को सेलेक्ट कर लिया गया, जहां टीम इंडिया के first choice wicket keeper Sanju Samson के चोटिल होने के कारण पहले एक दिवसीय मुकाबले में झारखंड के इस युवा खिलाड़ी को डेब्यू करने का मौका मिल गया। और सबसे खास बात यह थी कि इस युवा खिलाड़ी ने अपने जन्मदिन पर ही डेब्यू करके एक अनोखी उपलब्धि हासिल की। 18 जुलाई को ईशान ने ओडीआई डेब्यू किया और अपने बर्थडे पर डेब्यू करने वाले दूसरे भारतीय खिलाड़ी भी बने। वहीं टी ट्वेंटी फॉर्मेट के बाद ओडीआई में भी अपने डेब्यू पर 33 गेंदों में 50 लगाकर एक बड़ा कीर्तिमान भी स्थापित कर लिया। बाएं हाथ का ये विस्फोटक बल्लेबाज ओडीआई और टी ट्वेंटी डेब्यू पर अर्धशतक लगाने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी बन गए।
इतना ही नहीं, ईशान के प्रदर्शन को देखते हुए 2021 टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप के लिए भी उनका इंडिया टीम में उनका चयन हुआ, जहां न्यूजीलैंड के खिलाफ एक अहम मुकाबले में इस युवा खिलाड़ी से ओपन भी कराया गया, लेकिन वहां ईशान मौके को भुनाने में नाकाम रहे। टीम इंडिया के लिए ये भी टूर्नामेंट एक बड़ा सेटबैक रहा और भारत सेमीफाइनल तक भी नहीं पहुंची। पर इससे ईशान के ऊपर से टीम मैनेजमेंट का भरोसा कम नहीं हुआ। वो न्यूजीलैंड और साउथ अफ्रीका के खिलाफ भारतीय सेटअप का हिस्सा थे और आगे भी 2022 टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप और 2023 के वर्ल्ड कप के लिए ईशान भारतीय स्कीम ऑफ थिंग्स में शामिल हैं। वहीं फ्रेंचाइजी क्रिकेट में भी ईशान किशन के नाम की धूम रही है। बिहार का ये लाल आईपीएल के इतिहास में सबसे ज्यादा महंगे खिलाड़ियों की लिस्ट में शामिल हुआ। 2022 में आईपीएल सीजन में उनकी पुरानी फ्रेंचाइजी मुंबई इंडियंस ने ही अपने सबसे होनहार खिलाड़ी को 15 करोड़ और 25 लाख की मोटी कीमत पर खरीद कर अपने खेमे में वापस शामिल कर लिया। हालांकि बीता आईपीएल सीजन ईशान के लिए कोई खास अच्छा नहीं गुजरा। उनके खुद के रन उस हिसाब से नहीं आए जिसके चलते मुंबई ने उन्हें इतनी मोटी रकम दी थी। लेकिन आईपीएल खत्म होने के बाद जैसे ही अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट की वापसी हुई, ऐसा लग रहा है जैसे पुराने वाले ईशान किशन अब लौट चुके हैं। साउथ अफ्रीका के खिलाफ चल रहे घरेलू टी ट्वेंटी सीरीज में ईशान किशन का बल्ला लगातार हल्ला बोल रहा है। पहले ही मैच में ईशान किशन ने अर्धशतक ठोककर अपने फॉर्म में होने का परिचय दे दिया था। हालांकि उस दिन गेंदबाजों ने ईशान किशन के किए कराए पर पानी फेर दिया था, लेकिन सीरीज के तीसरे मुकाबले में ईशान किशन ने सीरीज में दूसरा अर्धशतक जड़कर एक बार फिर से सभी का दिल जीत लिया। बाएं हाथ के विस्फोटक बल्लेबाज ने शानदार बल्लेबाजी का प्रदर्शन करते हुए 35 गेंदों में 5 चौके और 2 छक्के की बदौलत चौवन रनों की धमाकेदार पारी खेली, जिसके चलते भारतीय टीम एक अच्छे स्कोर तक पहुंची और अंततः एक करो या मरो के मुकाबले में टीम इंडिया को मिली एक बड़ी जीत में ईशान किशन ने भी अपनी महत्वपूर्ण भूमिका अदा की। यानी एक ऐसे जगह से आकर जहां कभी क्रिकेट को भी मान्यता नहीं दी गई, वहां से आईपीएल के तीसरे सबसे महंगे खिलाड़ी बनने तक का सफर तय करना और फिर अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट में निरंतरता के साथ रन बनाना इस युवा खिलाड़ी की काबिलियत का प्रमाण दिखाता है। तो दोस्तों, अगर आपको ईशान की क्रैकिंग जर्नी पसंद आई हो तो हमारी इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा और ऐसे ही शानदार खबरों के लिए सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे यूट्यूब चैनल को। वीडियो देखने के लिए शुक्रिया।